हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार। आज हम बनाएँगे बहुत ही यूनिक डिफरेंट डिज़ाइन। शायद ही पहले कभी आपने खाई होगी। इसको बनाना बहुत ही आसान है और ये बहुत ही क्रिस्पी बनते हैं। चैनल पे नए हैं तो लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। तो यहाँ पे हम लिए हैं एक मिक्सिंग जार, एक कटोरी गेहूँ का आटा ऐड किए हैं, नमक और एक चम्मच अजवाइन। दोनों हाथों से इस तरह से रगड़ेंगे और यहाँ पे हम तीन चम्मच रिफाइंड ऑयल ले रहे हैं। सूखे मिश्रण को हम मिलाएँगे। जब मिल जाए तब हम इसमें थोड़ा थोड़ा सा पानी डाल के इसका हम डो तैयार कर लेंगे। तो इस तरह का हम डो तैयार कर लिए हैं। इसको हम ढक करके साइड में रख देंगे। इतना तक में हम स्टफिंग तैयार करेंगे। कढ़ाई को गैस में चढ़ा के गरम कर लिए हैं। तेल के गरम होते ही इसमें हम डाल देंगे जीरा। जीरा को हम ब्राउन होने तक पका लेंगे और इसमें हम डाल देंगे कैप्सिकम। कैप्सिकम को हम नरम कर लेंगे। जब यह नरम हो जाएँगे जाएँगे तब हम इसमें ऐड करेंगे सूखा मसाला। छोटा चम्मच जीरा पाउडर, धनिया पाउडर, लाल मिर्च पाउडर, हल्दी पाउडर। आधा मिनट हम इसको पका लेंगे लो टू मीडियम में। मसाला पक गया है और अब हम इसमें ऐड कर रहे हैं आलू। आलू को हम उबाल के ग्रेट कर लिए थे, मिला लेंगे। नमक भी हम डाल देंगे। तो याद रखिए नमक हम आटा में भी दिए थे, तो उसी के हिसाब से हमें सिर्फ आलू के लिए ही यहाँ पे नमक देना है। एक मिनट हम इसको अच्छी तरह से मिला लेंगे। तो ये अच्छी तरह से मिल गया है, इसको हम निकाल लेंगे। और इधर आटा जो हम रख दिए थे इसको भी एक दो बार इस तरह से मसल लेंगे और इसमें से हम एक पीस उठा के इस तरह से बेलेंगे। तो यहाँ पे हम रोटी को बहुत बड़ा ही बेल लिए हैं, थिकनेस हम इस तरह से रख रहे हैं और इसको हम चाकू की सहायता से कट कर लेंगे स्क्वायर में और किनारे के अंश को हम इस तरह से निकाल लेंगे। इसको हम बाद में फिर से बनाएँगे और इसको हम चार भाग में कट कर लेंगे। तो यहाँ पे हम एक पीस को उठा के इस तरह से थोड़ा सा बेल लेंगे। तो यहाँ पे हम बीच से कट कर लेंगे लंबा और किनारे में हम तीन कट कर लेंगे और उधर से भी हम तीन कट कर लेंगे। और जो है स्टफिंग हम बनाए थे इसको हम इस तरह से रख देंगे, सेट कर लेंगे और किनारे में हम पानी लगा लेंगे।
तो यहाँ पे हम।
किचन स्लिप पे बनाए थे इसलिए नीचे से चिपक रहा था, चाकू से हम इस तरह से उठा लेंगे।
और इस तरह से हम मिश्रण के ऊपर में रख देंगे और किनारे को हम इस तरह से बंद कर देंगे। और इस तरह से हम देख सकते हैं, इस तरह से रोल कर देंगे और इस तरह से हम एक बार घस देंगे तो बस अब ये खुलेगा नहीं और डिज़ाइन तैयार हो गया है। इसी तरह से एक और मैं आपको दिखाऊंगी, ये बहुत ही इजीली बन जाते हैं। तो इसी तरह से बीच में एक लंबा कट कर लेंगे और किनारे किनारे तीन कट लगा लेंगे और मिश्रण को इस तरह से रख देंगे। किनारे में हम पानी लगा लेंगे और इस तरह से किनारे किनारे को बंद करके इस तरह से रोल कर लेंगे। ये बहुत ही इजीली बन जाते हैं।
इधर कढ़ाई में तेल गरम कर लिए हैं लो टू मीडियम पे और हम इसको रख देंगे।
तो।
लो टू मीडियम पे ही हमें इसे पकाना है। लो टू मीडियम पे पकाने से ये और भी क्रिस्पी बनते हैं। उलट पलट करके हम दोनों तरफ़ से पकाएँगे। तो ये तैयार हो गया है, इसको हम एक एक करके निकाल लेंगे। तो इसी तरह से सब बना लिए हैं। आप सुन सकते हैं ये कितना क्रिस्पी बना है। अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा, ताकि जो भी वीडियो मैं डालूँगी आप तक पहुँच सके। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।